तो दोस्तों, adobe illustrator की कोर्स की इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि adobe illustrator को डाउनलोड और इंस्टॉल हम किस तरह से कर सकते हैं। देखो यार, पाकिस्तान में फ़िल वक्त adobe illustrator को या Adobe के किसी भी प्रोडक्ट को आप बाय नहीं कर सकते। देखो तरीके हैं, लेकिन एज अ सिंपल पर्सन अगर आप उनकी वेबसाइट पे जाते हो और आप चाहते हो कि आप उनकी कोई भी प्रोडक्ट को परचेज़ करो तो वो आपको अलाउ नहीं करते, क्योंकि इस रीजन जो कि पाकिस्तान है यहाँ पे वो डायरेक्ट परचेजिंग अलाउ नहीं करते अपनी वेबसाइट पे। इंडिया का मैं कुछ कह नहीं सकता और मेरे ख्याल से इंडिया में परचेजिंग अवेलेबल होगी, मेरा ज़्यादा ख्याल इस तरह से जाता है। लेकिन अगर आप उसको परचेज़ कर सकते हैं तो डेफिनेटली गो फॉर it, अगर आप कर सकते हैं तो इस चीज़ को माइंड में रखिएगा। वरना दूसरी बात सीधी सी है कि लोग उल्टे तरीके से ही आज तक adobe illustrator या Adobe के किसी भी प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं। तो वो उल्टा तरीका मैं इस वीडियो में तो नहीं बता सकता, लेकिन हिंट आपको <coughs> ज़रूर दे सकता हूँ, जो कि मेरे ख्याल से मैं दे चुका हूँ और आपने खुद ही इसको अंडरस्टैंड करना है। थोड़ा सा रिसर्च करेंगे तो इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है। सबको पता है मूवीज़ किस तरह आप देखते हो या जो भी करते हो, तो आप फिगर आउट कर लोगे, मुझे पूरी उम्मीद है। लेकिन उसके बाद का जो प्रोसेस है कि हमने उसको फिगर आउट कर लिया, उसके बाद हमें जो पैकेज मिलेगा उसमें हमने इंस्टॉलेशन किस तरह से करनी है, तो चलते हैं और वो देखते हैं। ये मेरे सामने एक पैकेज आ गया, ठीक है। इस तरह का ही कोई पैकेज आपको मिलेगा, आपने इसको ओपन करना है। यहाँ पे 4 फोल्डर होंगे नॉर्मली, चौथा फोल्डर setup.exe, इसको डबल क्लिक करें। यहाँ पे वो आपसे एक एडमिन परमिशन लेगा। मेरी सेकंड स्क्रीन पे गया तो मैं उसको येस कर देता हूँ और ये रहा उसका पॉपअप जो सेटअप आया है, ठीक है। यहाँ पे आपने किसी भी चीज़ को नहीं छेड़ना, जो है उसे बाय डिफ़ॉल्ट रहने दें। और यहाँ पे बस देख लें लैंग्वेज अगर कोई और आ रही है तो उसे इंग्लिश कर लें। कंटिन्यू। यहाँ पे आपकी इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो गई है। ये इंस्टॉलिंग जाएगी जब 100 पे, तो ये खुद ही आपको कह देगा कि इंस्टॉल हो चुका है, you are good to go. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुकी है। इसको जस्ट मैं सिंपल क्लोज़ करूँगा यहाँ से, इनफ। अब जस्ट विंडोज़ के बटन को ओपन करें और मेरे ख्याल से वो दूसरी स्क्रीन पे हो रहा है मेरे पास। यहाँ पे adobe illustrator होगा, इवन आपके डेस्कटॉप पे भी adobe illustrator का आइकन आ जाएगा, तो उसे वहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं। थोड़ा सा ये इस तरह से प्रोसेसिंग का टाइम लेगा आपका, which is normal for the first time. और ये ओपन हो चुका, मैं इसको इधर ले आता हूँ। देखिए मेरे सामने यहाँ पे सब कुछ ब्लैंक है। उसका रीज़न कि जिस तरीके से हमने इसको डाउनलोड किया है ना, वो तरीका ठीक नहीं है। तो यहाँ पे होम पेज हमारे पास ठीक नहीं आया। मुझे पता है मैं 2018 या इससे नीचे जाता 2020 से, तो मैं आपको एक अच्छा प्रीव्यू यहाँ पे दिखा सकता था कि ये इस तरह का इसका यूज़र इंटरफेस होता है, स्टार्ट में ऐसे होगा या वैसे होगा, जो कि मे बी वीडियो को क्वालिटी को थोड़ा अच्छा लगा नज़र आता वीडियो में अगर आप देखते तो। लेकिन I don't care about it, मैं जस्ट वर्ल्ड की रियलिटी आपको बता रहा हूँ कि आपने काम किस तरह से करना है। जस्ट यहाँ पे आप जाएँ, आपको इतना गंदा प्रीव्यू देखने की ज़रूरत नहीं है हर बार। एडिट पे जाएँ, प्रेफरेंसेस पे जाएँ, जनरल को ओपन करें और यहाँ पे आ रहा होगा show the home screen when no documents are open. इसको जस्ट अनचेक करके आप ओके कर दें। जैसे ही आप इसको ओके करेंगे आपके सामने ये एक यानी उसकी विंडो ओपन हो जाएगी, जो कि होम स्क्रीन ना हो तो ऐसी नज़र आएगी आपको। अब ये आगे की वीडियो है कि इसका यूज़र इंटरफेस किस तरह से है, इसके टूल्स कहाँ पे हैं, ये साइड पे चीज़ें क्या हैं या ऊपर चीज़ें क्या हैं, तो इसके बारे में अगली वीडियो में बात करते हैं। अभी के लिए इतना ही था, मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही।